हमने करा नथिंग। 26/11 हुआ, हमने करा नथिंग। पंजाब में टेररिज्म नथिंग, कश्मीर में terrorism nothing. 1993 Mumbai bomb blasts nothing. बात करते रहो Pakistan से, बातचीत बंद नहीं होनी चाहिए कि a strong and stable Pakistan is in India's favour. हम क्यों वेट करते हैं कि एक पुलवामा हो तब एक बालाकोट हो? हम क्यों वेट करते हैं कि पहले एक उड़ी हो उसके बाद Surgical Strike हो? Pakistan छटपटा रहा है, वो जो बड़ी बड़ी उससे कहीं ज्यादा परेशान वो लॉबी है, वो लॉबी छटपटा रही है। एक्शंस हैव कॉन्सिक्वेंसेस, ये बोला है डॉक्टर s. Jaishankar ने। But air chief marshal Fali major ने यह प्रपोजल सरकार को दिया था 26/11 के बाद कि ठोको इनको, मेरे हवाई जहाज तैयार हैं, आप एक बार हुक्म दो कि Pakistan की आईएसआई आतंकवादियों को फंड करती है और उनको प्रोटेक्ट करती है, उनको जन्म देती है। भाई साहब उनके दिल में सांप लौटते हैं कि भारत क्या कर रहा है, भारत सक्सेसफुल कैसे हो गया यार, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा भारत का इलाज। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं the Chanakya dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, डिप्लोमेसी एक जमाने में बड़ी बोरिंग हुआ करती थी। जब भी कोई डिप्लोमेट बात करते थे मुझे तो नींद आती ही आती थी, आपको भी आती होगी। लेकिन जब से डॉक्टर Jaishankar सामने आए हैं तब से ऐसा लगता है कि this is something very unique, very exciting, and now today everybody wants to understand geopolitics. यार फॉरेन अफेयर्स में क्या हो रहा है, यार इसके पीछे क्या मतलब है, ये स्टोरी क्या है, राइट? तो दोस्तों ये है इंपैक्ट डॉक्टर s. Jaishankar का। अभी दिल्ली में एक बुक रिलीज के दौरान उन्होंने ये बोला कि the days of uninterrupted dialogue with Pakistan are over. इसका क्या मतलब है? एक जमाना था दोस्तों कि भारत की सरकार, बहुत पहले की बात है, भारत की सरकार कहती थी नहीं यार Pakistan के साथ हमें बात करनी चाहिए, चाहे कुछ हो जाए, चाहे कुछ हो जाए। और ये जो हमारी कमजोरी थी उसका फायदा Pakistan ने उठाया, भरपूर फायदा उठाया। दोस्तों कहना नहीं चाहिए, कड़वी बात है लेकिन समझने वाली बात है। दोस्तों 1947 कश्मीर, Pakistan ने भारत के ऊपर हमला करा और हमने क्या किया? नथिंग। 1965 में Pakistan ने हमारे ऊपर हमला करा और हमने क्या करा? नथिंग। 1999 कारगिल, Pakistan ने हमारे ऊपर हमला करा और हमने क्या करा? नथिंग। चाहे अक्षरधाम मंदिर पे अटैक हुआ हो, हमने करा नथिंग। 26/11 हुआ, हमने करा नथिंग। पंजाब में टेररिज्म नथिंग, कश्मीर में terrorism nothing. 1993 Mumbai bomb blasts nothing. कई सौ अटैक हो गए भारत पे, आतंकवादी हमले, nothing. We had become the nothing state. बहुत दिल में पीड़ा होती है बोलते हुए, बहुत खून के आंसू रोए हैं सिर्फ ये सोच सोच के कि we did nothing.
यहां पे लोग कहते हैं नहीं, बात करते रहो Pakistan से, बातचीत बंद नहीं होनी चाहिए, बातचीत बंद नहीं होनी चाहिए, because India is a mature nation and we must keep on engaging with Pakistan. यहां पे कई लोगों की यह भी दिमागी बीमारी आज की तारीख में भी है दोस्तों कि a strong and stable Pakistan is in India's favour. एक मजबूत और स्थिर Pakistan भारत के फायदे में है। ये सब बेवकूफी की फिलॉसफीज हैं दोस्तों। ये जूते के यार हैं, इनको चाहिए Surgical Strike, इनको चाहिए बालाकोट, इनको लगातार। और मैं तो ये सरप्राइज्ड हूं कि सरकार ने दोबारा क्यों नहीं करा। हम क्यों वेट करते हैं कि एक पुलवामा हो तब एक बालाकोट हो? हम क्यों वेट करते हैं कि पहले एक उड़ी हो उसके बाद Surgical Strike हो? Surgical Strike और बालाकोट तो वैसे भी Pakistan के ऊपर होनी चाहिए यार, चाहे वो कुछ करें ना करें। ठोको इनको, डेली ठोको। डॉक्टर Jaishankar कहते हैं सब बंद। मोदी जी ने बोला है कि यह पूरे Pakistan के मामले के बातचीत के मामले में मैंने ताला लगा दिया। आपको याद होगा मोदी जी के वर्ड्स, लग गया ताला। अब Pakistan छटपटा रहा है, Pakistan छटपटा रहा है। वो जो बड़ी बड़ी बड़के मारते थे ना लाहौरी कि हम ये कर देंगे, हम ये कर देंगे, ये कर देंगे, अब वो कू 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 करके नीचे आ गए। और यहां पे पूछा गया कि साहब एससीओ समिट है Pakistan में, मोदी जी जाएंगे क्या? तो mister Randhir Jaiswal, who is the official spokesperson of the Ministry of External Affairs of the Government of India, said जब होगा हम आपको बता देंगे, अभी ऐसा कोई फैसला हमने नहीं लिया है। तो इससे Pakistan बड़ा परेशान है। और यहां पे दोस्तों भारत के अंदर एक लॉबी है जो उससे ज्यादा परेशान है यार, उससे कहीं ज्यादा परेशान वो लॉबी है। वो लॉबी छटपटा रही है। पाकिस्तानी प्रेमी यहां पे बहुत ज्यादा है भारत में, बहुत ज्यादा हैं। कव्वाली सुन लो और मुशायरे में चले जाओ और बिरयानी खा लो और बहुत बढ़िया यार। उनका दिमाग काम नहीं करता, उनको लगता है कि यही Pakistan के साथ दोस्ती करने का एक रास्ता है। एक्शंस हैव कॉन्सिक्वेंसेस, ये बोला है डॉक्टर s. Jaishankar ने। तुम कुछ करोगे बेटा तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, नतीजे तो होंगे। और यह Pakistan को समझाना बहुत जरूरी था और यह सिर्फ मोदी जी कर सकते थे कि Pakistan को यह समझा दिया कि एक्शंस हैव कॉन्सिक्वेंसेस। आप ये नहीं कि आप दंदन आते फिर 1993 बॉम्ब ब्लास्ट करवा दिया दाऊद इब्राहिम से और हम कह रहे हैं बात करते हैं यार। वहां पे air chief marshal Fali major, air chief marshal Fali major ने बोला है कि मेरे हवाई जहाज तैयार हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बोला आप हुक्म दीजिए, प्राइम मिनिस्टर से बोला sir please give the orders. 26/11 करा Pakistan ने, बोलिए जाके ठोक दें कि नहीं, बात करेंगे Pakistan से यार, लड़ाई वड़ाई का कोई फायदा नहीं है। ये गांधी का देश है, हम लोग लड़ते नहीं हैं। वो हमें मार काट के चले जाएं, डेली यहां पे खून की नदियां बहाएं, हम गांधी का देश है यार, ये सब बातें मत करो। उन्होंने बोला ठीक है sir, India is a democracy, you are the boss. आपने बोल दिया, एयर चीफ मार्शल अपने आप थोड़ा ना बोल देगा प्लेन्स को कि take off and hit Karachi. He said ठीक है, we'll stand down. But air chief marshal Fali major ने यह प्रपोजल सरकार को दिया था 26/11 के बाद कि ठोको इनको, मेरे हवाई जहाज तैयार हैं, आप एक बार हुक्म दो।
एक बार हुक्म दो, Pakistan की धरती लाल हो जाएगी, एक बार नहीं, बात करनी है। यही डॉक्टर Jaishankar ने बोला है कि actions have consequences, uninterrupted dialogue का समय अब जा चुका है। दोस्तों इसके अलावा यहां पे इन्होंने चाइना के बारे में बात बोली है कि देखिए एक तो चाइना मेजर पावर है, राइट, और दूसरी चीज है कि हमारी उनके साथ प्रॉब्लम भी चल रही है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की, यानी कि major powers will be a conundrum because they are major. अब देखिए चाइना छोटा पावर नहीं है, China is a major power, एक ये प्रॉब्लम है। और दूसरी प्रॉब्लम है कि हमारा पड़ोसी है, अगर चीनी होते हजार दो हजार किलोमीटर दूर तो हमारे प्रॉब्लम थोड़ा ना करते वो। वो प्रॉब्लम इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि line of actual control perceptional है। There is no line of actual control, there is no physical line which is called line of actual control. हम समझते हैं ये, वो समझते हैं, और इसी समझ समझ में झगड़ा है, युद्ध हो गए, हजारों लोग वीरगति को प्राप्त हो गए, भारतीय सेना के सिपाही, अफसर, जेसीओस। तो दोस्तों कहने वाली बात यह है कि चाइना के साथ भी हमें डील करना है। जहां तक है बात अफगानिस्तान की, उन्होंने बोला कि we are very clear eyed, doctor Jaishankar कहते हैं we are very very clear eyed about our interest, और उन्होंने बोला कि strong people to people relation. अब मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूं। आज की तारीख में आपको यह बात पता होगी, क्योंकि यह मीडिया सौ बार आपको बता चुका है कि अमेरिका ने 20 साल में अफगानिस्तान के अंदर दो खरब डॉलर, टू ट्रिलियन डॉलर्स खर्च करे अफगानिस्तान की लड़ाई में। टू ट्रिलियन डॉलर्स, उसमें से कुछ लोगों की भलाई के लिए भी करे होंगे, ज्यादातर हथियारों पे करे, और वो हथियारों का पैसा वापस अमेरिका चला गया, because जाहिर सी बात है अफगानिस्तान में तो वो हथियार नहीं बनते जो अमेरिका को चाहिए, तो वापस अमेरिका से वो हथियार आते थे और वापस पैसा जाता था अमेरिकन कंपनीज को। टू ट्रिलियन डॉलर्स। तो दोस्तों टू ट्रिलियन डॉलर्स खर्च करे अमेरिका ने। अब आप सोचो, इमेजिन। लेकिन भारत ने कितने खर्च करे आज तक बीस साल में? तीन या चार अरब, तीन या चार अरब, इससे ज्यादा नहीं खर्च करे भारत ने। लेकिन आपको एक बात पता है, आज की तारीख में अमेरिकन को लोग गालियां देते हैं, पाकिस्तानियों को गालियां देते हैं। एक आम अफगान से जाके सिर्फ ये बोलो, आप काबुल की सड़क पर चलो, बोलो इंडिया, कहता है हिंदी हमारा भाई है, कहता है तुम हिंदी, हां हमारा भाई, आओ बैठो हमारे घर में, आओ खाना खाओ। ये आपकी रिस्पेक्ट है। ये लोग आपसे प्यार मोहब्बत करते हैं अफगान लोग, क्योंकि उन्होंने खून खराबा देखा है यार, उन्होंने बहुत खून खराबा देखा है। आज से नहीं, एक हजार साल से वो मारकाट देख रहे हैं। वो कहते हैं तुम हिंदी, तुम हमारे घर पे आओ खाना खाओ। पाकिस्तानी इसको मार के भगाओ, अमेरिकन आना मत वरना दोबारा मारेंगे। ये है वहां पे। अब दोस्तों एक और चीज मैं आपको बताता हूं, जो इन्होंने अनइंटरप्टेड डायलॉग के बारे में बात करी ना, बड़े बड़े देश कैसे गेम खेलते हैं यह भी जानना बहुत जरूरी है। It's very important to understand how major powers play a part. अब अमेरिका में ट्रंप ने बोल दिया, जब ट्रंप की सरकार थी तो ट्रंप ने यह बोला कि साहब हम Pakistan को कोई एड नहीं देंगे, I don't want any money going to Pakistan. Trump के अंडर कुछ जनरल्स थे जो गेम खेलना चाह रहे थे, जो Pakistan के सगे थे। दोस्तों, Pakistan की फौज और अमेरिका की फौज, इसकी साठगांठ बहुत पुरानी है, इनकी बड़ी यारी दोस्तियां हैं, ये एक दूसरे के साथ चलते भी हैं, एक दूसरे की मदद भी करते हैं, और जितने भी अमेरिकन जनरल्स हैं उनकी पाकिस्तानी जनरल्स के साथ बड़ी अच्छी दोस्ती है। और पाकिस्तानी जनरल्स के 99.9% पाकिस्तानी जनरल्स के जो बच्चे हैं या तो अमेरिका में हैं या कनाडा में है, यूरोप में है, वो Pakistan में रहते नहीं है। वो कहते हैं बेकार की जगह, I agree with them, बेकार की जगह। लेकिन बात यह है कि उनके इतने अच्छे रिलेशनशिप है अमेरिका के साथ कि पूरे नेटो कंट्रीज के साथ पाकिस्तानी जनरल्स के बड़े अच्छे रिलेशनशिप है। यहां पे लेफ्टिनेंट जनरल एच आर मैकमास्टर, ये यूएस के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर थे। जैसे हमारे यहां अजीत डोभाल साहब हैं नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, वहां पे लेफ्टिनेंट जनरल एच आर मैकमास्टर हुआ करते थे एनएसए। ठीक है जी, ही वाज द एनएसए. और इन्होंने एक किताब लॉन्च करी जिसमें at war with ourselves my tour of duty in the Trump White House, यानी कि ट्रंप के अंडर ये एनएसए हुआ करते थे। इन्होंने बोला है कि अनडिनाइबल कॉम्प्लिसिटी है, ये कोई मना नहीं कर सकता कि Pakistan की आईएसआई आतंकवादियों को फंड करती है और उनको प्रोटेक्ट करती है, उनको जन्म देती है। ये अपनी किताब में लिखता है, ये कह रहा है कि करती है Pakistan, लेकिन फिर भी Pakistan की मदद। अब आप बोलेंगे ना कि अगर अमेरिकन कह रहे हैं और अमेरिका का फॉर्मर एनएसए भी कह रहा है कि पाकिस्तानी आईएसआई आतंकवादियों को पालती है, पोसती है, उनको जन्म देती है, उनको ट्रेनिंग देती है, हथियार देती है, फिर अमेरिका Pakistan को पैसे क्यों दे रहा है? दोस्तों, जियोपॉलिटिक्स में ना कई बार कंफ्लिक्टिंग इंटरेस्ट्स को मैनेज करना पड़ता है। आपको क्या लगता है अमेरिका आपका दोस्त है? आपको क्या लगता है कि जब भारत सक्सेसफुल होता है या भारत में इन्वेस्टमेंट आती है या भारत की जीत होती है, आपको लगता है कि अमेरिका में कोई घी के दिए जला रहा होगा? सांप लौटते हैं उनके दिल में, भाई साहब, उनके दिल में सांप लौटते हैं कि भारत क्या कर रहा है, भारत सक्सेसफुल कैसे हो गया यार, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा भारत का इलाज। चलो एक काम करते हैं, जम्मू में ना कुछ करवाओ। तो बोला साहब वो तो चाइनीज ऑलरेडी पाकिस्तानियों को पैसा देने करवाने के लिए। ठीक है, अगर तुम्हारे पास इंफॉर्मेशन आई है इंडियंस के साथ शेयर मत करना, चुपचाप रहो, देखते हैं क्या होता है। ये हैं आपके दोस्त, अच्छे वाले गुड फ्रेंड्स हैं आपके। ठीक है भाई साहब, यहां पे वो कहते हैं कि defence secretary Jim Mattis, Jim Mattis general थे, और जिम मैटिस ये चाहते थे कि 150 मिलियन डॉलर्स की आर्मर्ड व्हीकल्स Pakistan को दी जाएं एड पैकेज में, मतलब कि फ्री में। आप Pakistan खरीद नहीं रहा, पैसे एक रुपए नहीं दे रहा, एक डॉलर नहीं दे रहा, गिफ्ट 150 मिलियन डॉलर्स की आर्मर्ड व्हीकल्स हम दे दें।
ट्रंप ने मना करा। कहते हैं जब मैकमास्टर, जिन्होंने किताब लिखी है, जब मैकमास्टर को यह पता लगा कि मैटिस का क्या प्लान है, इसने एक मीटिंग बुलवाई जनरल मैकमास्टर ने, जहां पे ट्रंप ने क्लियरली बोल दिया, I do not want any money going to Pakistan. आप व्हाइट हाउस के अंदर देखिए क्या पॉलिटिक्स चल रही है। एक जनरल है जो कि डिफेंस सेक्रेटरी है, यानी कि वहां का डिफेंस मिनिस्टर, वो चाह रहा है Pakistan को एड दो। राष्ट्रपति जो है वो कह रहा है मना, लेकिन फिर भी वो कोने में निकाल रहा है किसी तरीके से मैं Pakistan को पैसा दे दूं। वहां पे पाकिस्तानी प्रेमी बैठे हुए हैं, राइट। वो कहता है कि नहीं मैं तो दूंगा, वहां पे एड दूंगा। तो Mattis was reluctant on halting aid. उस मीटिंग में भी ट्रंप के साथ मैटिस ने बहस करी। ये मैकमास्टर कह रहा है, जनरल मैकमास्टर अपनी किताब में बता रहा है कि मैटिस ने बहस करी। मैटिस ने बोला कि नहीं, वो रिलेक्टेंट था कि नहीं साहब हमें दे देनी चाहिए, उनको एड दे देनी चाहिए। जब ट्रंप को लगा ट्रंप को लगा कि ये बंदा जो है ना कुछ मेरे पीछे, मैं राष्ट्रपति हूं अमेरिका का, लेकिन मेरे पीछे बंदा गेम कर जाएगा, ट्रंप को लगा। और जैसे ही ट्रंप को लगा कि ये बंदा मेरे पीछे गेम कर जाएगा, ट्रंप ने ट्वीट करा। दोस्तों ये ट्वीट आपके सामने बड़ा हिस्टोरिकल ट्वीट है ट्रंप का। ट्रंप इस ट्वीट में लिखता है, आप देखिए, The United States has foolishly given Pakistan more than $33 billion in aid over the last 15 years, and they have given us nothing but lies, deceit, and thinking of our leaders as fools. They give safe haven to the terrorists we hunt in Afghanistan with little help. No more. ये फर्स्ट ऑफ जनवरी 2018। अब दोस्तों ये पुराने पाप हैं, ये 2024 है साहब, छह साल पुराना ट्वीट। इससे यह पता लग रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप के व्हाइट हाउस के अंदर भी गेम था, वहां पे भी पॉलिटिक्स थी। जनरल मैटिस चाहता था कि Pakistan को मदद करो अपने राष्ट्रपति के हुक्म के खिलाफ जाके, इसीलिए ट्रंप ने खुलेआम ट्वीट कर दिया। ट्रंप ने ट्वीट कर दिया खुलेआम। अब एक बार खुलेआम आपने ट्वीट कर दिया तो यानी कि फिर तो you know the cat is out of the bag. इसके बाद अगर कोई करता फिर तो वो सीधा फिर जेल जाने वाली बात थी कि एक बार उसने बोल दिया कि साहब नहीं होगा तो नहीं होगा, बोल दिया। तो ये सब गेम चलते हैं दोस्तों जियोपॉलिटिक्स में। लेकिन फिर से आता हूं डॉक्टर Jaishankar साहब पे, जो उन्होंने बोला ना, very good, very accurate. I salute doctor Jaishankar and I hope and I hope that for a very long time he remains India's external affairs minister. जो उन्होंने लीडरशिप दिखाई है दोस्तों, कमाल की लीडरशिप, और जिस तरीके से स्पष्ट शब्दों में वो बात करते हैं। आपने एक बात देखी होगी, जनरली जो डिप्लोमेट्स करते हैं ना, गोल गोल बातें करते हैं, जलेबी टाइप के ना, ऐसे वैसे, आपको समझ में नहीं आएगा हां बोल के गया ना बोल के गया। डॉक्टर Jaishankar जब ना बोलते हैं तो ना होती है, हां बोलते हैं तो हां बोलती है, ठोक के बात करते हैं। That is why I say we salute him. कैसा लगा दोस्तों आज का वीडियो? अगर पसंद आए तो उस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।